दोस्तों, बिहार में कृषि इनपुट के लिए ऑनलाइन आवेदन की जो प्रक्रिया है शुरू कर दी गई है। इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिए गए हैं, जिसमें पूरी जानकारी बता दी गई है कि कृषि इनपुट का जो लाभ है किन किसानों को दिया जाएगा, इसके लिए आपकी क्या पात्रता होनी चाहिए, कौन से डॉक्यूमेंट होने चाहिए, कितने पैसे कितने हेक्टेयर के लिए आपको दिए जाएंगे, किस प्रकार के फसल के लिए कितने लाभ आपको मिलेंगे, ये सभी जानकारी मैं पहले आपको इस video में बताऊंगा। साथ में कैसा आवेदन होगा उसके बारे में भी जानकारी दूंगा। Video अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा और चाहते हैं इस प्रकार की लगातार अपडेट आपको मिलती रहे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आगे भी इस प्रकार की जो भी अपडेट होगा मैं आपको देता रहूँगा। फिलहाल अभी मैं स्क्रीन पर चलता हूँ, पूरी जानकारी अपडेट जो भी है मैं आपको ऑफिशियल तौर पर बताता हूँ। दोस्तों, अभी आप देख पा रहे होंगे यह ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, बिहार सरकार कृषि विभाग के द्वारा जारी किया गया है, जिसमें बताया गया है किसान भाइयों एवं बहनों के लिए आवश्यक सूचना, कृषि, कृषि इनपुट अनुदान योजना के तहत आवेदन का अवसर। आवेदन जो स्टार्ट हो रहा है 6 अक्टूबर 2024 से इसका आवेदन जो है प्रारंभ हो चुके हैं। अब इसमें ध्यान ये रखिएगा कि आवेदन करने का ज़्यादा दिनों का समय नहीं मिलता है, ज़्यादा से ज़्यादा आपको समय मिलेगा तो 10 से लेकर 15 दिनों का ही समय मिलेगा। इसी बीच आपको हर हाल में आवेदन कर लेना है। यहाँ पर बताया गया है सितंबर 2024 में हुई वर्षापात से गंगा तथा अन्य नदियों के जलस्तर में जो वृद्धि हुई है, इसके फलस्वरूप आपने देखा होगा बिहार के बहुत सारे जिला, हालांकि 16 ऐसे जिला है जो चिन्हित किए गए हैं जिनमें बाढ़ आई हुई है और किसानों को बहुत ज़्यादा ही फसल नष्ट हुए हैं। तो यहाँ पर जिन लोगों को इस बाढ़ से फसल उनकी नष्ट हुई है उन लोगों को कृषि इनपुट अनुदान का जो लाभ है डायरेक्ट उन किसानों के खाते में पहुंचाई जाएगी। आप आवेदन करेंगे, ये लाभ आपको मिल जाएगा। अब इसके लिए कुछ इन्होंने कंडीशन रखा है। पहला कंडीशन है कि बाढ़ से प्रभावित पंचायतों के वैसे किसान या किसान परिवार जिनका फसल नुकसान हुआ है वे ऑनलाइन आवेदन कर कृषि इनपुट का जो लाभ है आप ले सकते हैं। अब आपको देखना होगा कि आपका जो जिला है, आपका जो पंचायत है, ये बाढ़ से ग्रसित है या नहीं है। हालांकि इसका लिस्ट बहुत जल्द जारी कर दिया जाएगा, मैं बताऊंगा। इसका लिस्ट चेक करने का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, उसमें आप देख सकते हैं कि किस जिला के तहत कौन-कौन से पंचायत इसमें लिस्टेड किए गए हैं, वो सारी जानकारी उसमें आपको पता चल जाएगी। उसके बाद बताया गया है कि बाढ़ से हुई फसल क्षति के लिए निम्नांकित दर से जो है कृषि इनपुट का जो अनुदान है आपको दे होगा। यहाँ पर देखिए तीन प्रकार के फसल के लिए इन्होंने कंडीशन रखा है। पहला कंडीशन है कि जो वर्षा आश्रित वाले जो फसल होते हैं, जिसे असिंचित फसल के नाम से जाने जाते हैं, इसके लिए आपको पचासी सौ रुपये प्रति हेक्टेयर के हिसाब से आपको राशि मिलने वाली है। वही बता दें जो सिंचित फसल होते हैं, सिंचित क्षेत्र के लिए जो है सत्रह हजार रुपये आपको प्रति हेक्टेयर मिलते हैं। देखिए वर्षा आश्रित में बहुत सारे फसल ये ऐसे होते हैं जो वर्षा पर ही डिपेंड होता है, उससे ही वो फसल वो होते हैं तो वो उपजते हैं, नहीं होते तो नहीं उपजते हैं। लेकिन बहुत सारे सिंचित फसल वो होते हैं जो आप खुद से पटवन अगर नहीं कराएंगे, वर्षा नहीं होगा फिर भी आपको पटाना होगा, तो वो सिंचित फसल में आता है। इसके अलावा जो है बहुवर्षीय फसल जिसमें गन्ना होता है और भी कई सारे फसल होता है, ये सब इसमें आते हैं। तो इसके लिए बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति हेक्टेयर के हिसाब से आपको दिए जाएंगे। इसमें यह भी क्लियर कर दिया गया है कि ये अनुदान प्रति किसान को अधिकतम दो हेक्टेयर के लिए ही देय होगा, ये ध्यान रखिएगा। इसके लिए जब भी आप आवेदन करेंगे तो कृषि इनपुट के अनुदान के लिए सभी पंजीकृत रैयत गैर रैयत किसान जो है इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। मतलब क्या है कि अगर आप खुद का ज़मीन जोतते हैं तो भी आवेदन कर सकते हैं, किसी अन्य व्यक्ति का ज़मीन अगर जोतते हैं फिर भी आप आवेदन कर सकते हैं। दोनों लोगों को आवेदन करने का मौका मिलेगा। आवेदन करने के लिए इन्होंने बताया है कि ये इनका website है, इस website पर जाकर आप डीबीटी के website पर जाकर आवेदन करेंगे, जिसके लिए आपको जो है आवश्यकता पड़ेगी किसान पंजीकरण संख्या की, जिसके मदद से आप आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा प्रखंडों एवं पंचायतों की सूची भी जो है डीबीटी के website पर उपलब्ध होगी। अब मैं आपको बताता हूं ये सारी जानकारी कैसे देखेंगे। अब इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए आपको डीबीटी के website पर आना होगा। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, या आप हमारे ऑफिशियल website गूगल में OnlineUpdate STM लिखेंगे, यह website मिलेगा। सरकारी योजना में ही इसका लिंक मिलेगा, जिस पर क्लिक कर कर डायरेक्ट आप इस website पर आ जाएंगे। यहाँ पर आने के बाद ऑनलाइन सेवाएं में ही देखेंगे तो एक लिंक आपको मिलेगा, krishi input anudan 2024-25 के लिए आवेदन करें, जिस पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही क्लिक करेंगे कुछ गाइडलाइन मिलेंगे, इसको पहले आपको अच्छे से पढ़ना है, जिसमें बताया गया है कि आवेदन करने के लिए जो आपने किसान पंजीकरण में मोबाइल नंबर दिया था वो नंबर आपके पास अवेलेबल होना चाहिए, क्योंकि उस पर ओटीपी जाता है। बाकी इन्होंने सभी जानकारी यहाँ पर दिया है, जो आप एक बार अपने स्तर से ज़रूर देख लीजिएगा। मैंने आपको सभी जानकारी बताया। एक चीज़ चार नंबर पॉइंट में इन्होंने बताया है कि किसान का प्रकार स्वयं भूधारी होने की स्थिति में भूमि के दस्तावेज आपको जो है देने होंगे, जो रसीद आपका जो है वर्ष तेईस चौबीस का होना चाहिए, या आपके एलपीसी है, जमीन का रसीद है, ये आपको तेईस चौबीस का ही लगाना होगा। वही कोई वास्तविक खेतिहर के स्थिति में स्वघोषणा पत्र जो है आपको यहाँ पर दिए गए हैं, जिसमें आपको इसको भरकर आपको जमा करने की ज़रूरत होगी। जब इस पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार है, जिसमें आपको नाम, पिता का नाम, ये सब जानकारी, खेत की जानकारी देनी है। साथ में जो है गवाह के रूप में बगल के जो दो किसान हैं उसकी भी जानकारी देनी है। आपको सिग्नेचर कर कर आपको यहाँ पर जो कृषि समन्वयक है उनका सिग्नेचर, जनप्रतिनिधि का सिग्नेचर कर कर आपको देने की ज़रूरत होगी। अब आइए जानते हैं आवेदन कैसे करना है। आवेदन करने के लिए आपको अपना किसान पंजीकरण संख्या यहाँ पर आपको डालना है और सर्च वाले विकल्प पर क्लिक करना है। उसके बाद इस प्रकार मैसेज आएगा कि आपका जो आधार खाता है वो एनपीसीआई से लिंक होनी चाहिए। आप ओके वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे।
उसके बाद आपके सामने इस प्रकार एक मैसेज आएगा कि आपका पंजीकरण संख्या गलत है या निष्क्रिय है या आप इस योजना के प्रभावी पंचायत के रहने वाले नहीं हैं, निष्क्रिय आपके द्वारा फसल अवशेष जलाया गया है, ये सब जानकारी दिए गए होंगे। तो इसका मतलब ये है कि साथियों बहुत सारे ऐसे पंचायत हैं जो इसमें चिन्हित नहीं किए गए हैं, तो वैसे लोगों को इसका बेनिफिट जो है नहीं मिलेगा। ये ध्यान रखिएगा, जो पंचायत बाढ़ से ग्रसित है वही पंचायत को मिलेगा। आप सिंपली ओके वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे, क्योंकि इन्होंने यहाँ पर एक लाइन क्लियर बताया है, सितंबर माह के प्रथम चरण के वर्षपात से गंगा, कोसी तथा अन्य नदियों के जलस्तर में वृद्धि तथा पड़ोसी राज्यों एवं नेपाल में हुई जो अतिवृष्टि के उत्पन्न बाढ़ जैसी स्थिति के कारण अनुदान के लिए आवेदन लिया जा रहा है। तो इसमें जो है सभी लोगों को आवेदन करने का मौका नहीं मिल रहा है, जिन लोगों का फसल नष्ट हुआ है उन्हीं को मिलेगा। जैसे आप इतना डालकर सर्च करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार अगर आपका जिला इसमें चिन्हित होगा तो फॉर्म खुल जाएगा, ये ध्यान रखिएगा। नहीं होगा तो आपको वही मैसेज आएगा। आपको सिंपली नीचे आना है, यहाँ पर कुछ जानकारी आपको पूछी जाएगी जिसको आपको भरने की आवश्यकता होगी। अब यहाँ पर बोला गया है कि अपने परिवार का सही सही विवरण दर्ज करें, इस तौर पर ही वेरिफिकेशन होती है। जैसे सदस्य का संबंध, आपके सदस्य में जो भी लोग हैं, जैसे मान लीजिए आपके माताजी है, पिताजी है, तो उनका विवरण देना है। जैसे अगर आप यहाँ से पिताजी को चुनते हैं या पति पत्नी को चुनते हैं तो आपको जानकारी देनी है। अपने बच्चों को चुनते हैं, जैसे मान लीजिए मैं अपने पिताजी को चुनता हूँ, यहाँ पर पिता को सेलेक्ट किया तो पिता जीवित है या मृत्यु इनकी हो चुकी है, उनकी स्थिति आपको बतानी है, आप यहाँ से चयन करेंगे। साथ में पिताजी का जो भी आधार नंबर होगा उसको आपको देने की यहाँ पर आपको आवश्यकता होगी, तो उनका आधार नंबर यहाँ पर दर्ज करेंगे। फिर उनका जो भी आधार के अनुसार नाम होगा वो बताएंगे और उनका जो भी जन्म तिथि होगा वो जानकारी आपको यहाँ पर देने की ज़रूरत होगी। सेव मेंबर का जिस पर क्लिक करेंगे तो आपकी जो डिटेल है वो इस प्रकार सेव होता है। नीचे में देखिए उनकी जानकारी देखने को मिलता है। इससे अकॉर्डिंग जो है आप चाहे तो माता जी की भी डिटेल ऐड कर सकते हैं, आपके परिवार में और बच्चे हैं उनका भी आप चाहे तो डिटेल ऐड कर सकते हैं। सबका यहाँ पर डिटेल ऐड करने की आपको आवश्यकता होगी। फिर नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको पूछा गया कि किसान का जो भी प्रकार है वो आपको बताना है और कितने भूमि है उसका विवरण देना है। जैसे खेती करने योग्य जो भूमि है कितना है वो जानकारी आपको यहाँ पर बताने की ज़रूरत होगी। तो जो भी होगा आप अपने अकॉर्डिंग बताएंगे। एक हेक्टेयर में इन्होंने क्लियर बताया कि दो सौ सैंतालीस डेसिमल होता है, अधिकतम दो हेक्टेयर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो जो भी आपके भूमि हो तो उनको डेसिमल में ही आप यहाँ पर बताएंगे। जैसे ही लिखेंगे उसके बाद किसान का प्रकार पूछेगा तो किसान के प्रकार में आपको जो है यहाँ पर स्वयं भूधारी है, एक आपका वास्तविक खेतिहर है और एक है कि स्वयं और वास्तविक खेतिहर। स्वयं भूमिधारी का मतलब है कि जिनका अपना ज़मीन है, वास्तविक खेतिहर का मतलब है जो दूसरे का ज़मीन जोतते हैं, और दोनों अगर आपका भी ज़मीन आप दूसरे का भी जोतते हैं तो आप ये नीचे वाला ऑप्शन चुनेंगे। अब ये ऑप्शन जब चुनेंगे इसके अकॉर्डिंग ही आपको डॉक्यूमेंट भी देने की आवश्यकता होगी, ये भी आप ध्यान रखिएगा। तो किसी किसान का अपना है तो आप यहाँ पर स्वयं भूधारी को। बाकी जो भी फसल है उसका क्षति का जो भी कारण है आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, वो कारण आपको यहाँ से चयन करना है। फिर नीचे आएंगे तो आपको जो है विवरण आपको देने की ज़रूरत है। फसल का नाम हो गया, ज़मीन का प्रकार हो गया, वो आप यहाँ से बताएंगे। साथ में जो है आपका जो भी खाता नंबर, थाना नंबर, खसरा नंबर है, ये सब जानकारी आपको देने की ज़रूरत है। बगल वाले किसान का भी नाम आपको देने की ज़रूरत होगी। एक से अधिक खाता खसरा है तो ऐड न्यू रो पे क्लिक करेंगे तो फिर दो है दूसरे खाता खसरा के भी जानकारी जो है आप यहाँ पर इससे अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। किस प्रकार का फसल था, ज़मीन का प्रकार किस प्रकार का था, साथ में खाता खसरा क्या है, वो सारी जानकारी देने के बाद आपको नीचे आना है। यहाँ पर देखिए आपको बताएगा कि कुल कितने रकबा आपने डाला है, उसके लिए कितना रुपया आपको अनुदान मिल सकती है, वो भी जानकारी आपको यहाँ पर बता दी गई है। आपको सिंपली नीचे जो है तीनों चेक बॉक्स पर आपको टिक करना है और एक ऑप्शन मिलेगा गेट ओटीपी का, जिस पर क्लिक करना है। कैप्चा कोड को डालकर आपके नंबर पर ओटीपी जाएगा, उसको फिल करेंगे और लास्ट का नंबर भी दिखाएगा कि इस पर ओटीपी गया है। ओटीपी नहीं आए तो रिसेंड भी कर सकते हैं और जैसे ही ओटीपी को डालकर यहाँ से वैलिडेट एंड अप्लाई पर क्लिक करेंगे तो आपका जो ओटीपी है वो वेरीफाई हो जाएगा और आपका यहाँ तक जो डिटेल है वो सेव होगा। फिर अब यहाँ पर डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने की आवश्यकता होगी, जिसके लिए नीचे आएंगे तो डॉक्यूमेंट बताया गया कि 300 केबी तक पीडीएफ फॉर्मेट में होगा, ये ध्यान रखिएगा। स्वयं का ज़मीन है तो वैसे स्थिति में आपको एलपीसी हो, ज़मीन का रसीद हो, ये जो है बिल्कुल आपको 23-24 का ही लगाना है। बाकी जो खेतीहर है और उनका भी ज़मीन है तो आप घोषणा पत्र को जरूर लगाएं। यहाँ पर उसको अपलोड करना है, उसके बाद सबमिट वाले विकल्प पर क्लिक करना है। उसके बाद मैसेज आएगा कि आपका जो आवेदन है सक्सेसफुल हो चुका है। अब 48 घंटे के अंदर में आप चाहे तो इसका प्रिंट भी ले सकते हैं। वैसे अभी भी प्रिंट करने का आपको ऑप्शन मिल जाएगा, आप सिंपली जो है ओके वाले विकल्प पर क्लिक कर सकते हैं। अब प्रिंट लेने के लिए आपको नीचे आना है, एक ऑप्शन मिलेगा प्रिंट का, जिस पर क्लिक कर कर आप इसका प्रिंट ले सकते हैं। दोस्तों अभी आपने देखा, मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप बताया कि कैसे कृषि इनपुट के लिए आप सभी को ऑनलाइन अप्लाई करना है। आशा और उम्मीद करता हूं आपने पूरी जानकारी समझा होगा। तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।